दोस्तो भागे लक्षमी शोव से आज सिर्फ इसके लीड अभिनेत्री एश्वरय खरे और रोहित सुचन्ती ही दर्शकों के चहीते नहीं बनें बलकि शोव में मलिश्का के नेगटिव किरदार में नजर आने वाली माईरा मिश्चा ने अपने किरदार से दर्शकों को काफ में तो सब जानते हैं पर क्या आप इनके होने वाले दूल है और इनके साससुर के बारे में जानते हैं कि वो कौन है क्या करते हैं और कैसे दिखते हैं शायद नहीं जानते होंगे इसलिए आज के इस वीडियो में हम आपको उनहीं सवालों के जवाब देने वाले हैं तो ब प्रेल 1990 को बरेली में हुआ था जिसकी वज़े से इनकी पढ़ाई लिखाई भी बरेली के स्कूल और कॉलेज से ही कम्पलीट हुई है वहीं अगर बात करें इनकी आक्टिंग करियर के बारे में तो बता दे इन्होंने अपनी करियर की शुरुआत बतोर मॉडल की थी जहां कदम रखने के कुछ समय बाद ही इन्हें कई टीवी सीरियस के ओफर्स आने लगे जिन्हें अपना करें होने महराजा की जैहो बहु बेगम और इशकबाद जैसे सीरियस में काम किया जिसकी वज़े से ये टीवी नस्ट्री की मशूर अभिनेत्रियों में गिनी जाती है जो रही है जो कि एक बॉलीवूड आक्टर है जो राज हाटलेस और बेखुदी जैसे फिल्मों में काम कर चुके हैं बतादे इनके होने वाले पती अध्यन सुमन इनसे काफी जादा प्यार करते हैं जिसकी वज़े से इन्होंने अपने प्यार को कंफर्म तक कर लिया था और खबरे आ रही हैं कि ये दोनों जल्द ही शादी करने वाले हैं जिसके चलते ही अध्यन सुमन के माता पिता इनके सासुर लगते हैं जिनमें सबसे पहले बात करें इनके सासुर जी के बारे में तो उनका नाम शेखर सुमन है जो की प्रोफेशन से एक आक्टर होने के साथ स सिंगर भी हैं बात करें मायरा मिश्चा और इनके होने वाले सासुर जी के बांड की तो बता दें यूँ तो इनकी तस्वीरे देखने को नहीं मिलती है पर बताए चाता है कि इनके सासुर जी इनके काफे रिस्टेक्ट करते हैं और अभी से इनके अपनी बहु का दर्जा देते हैं उन्हें पलकों पर बिठा कर रखते हैं अब बात करें इनकी सासुमा के बारे में तो इनकी सासुमा का नाम अलका सुमन है जो कि प्रोफेशन से प्रोड्यूसर है जुसके वज़े से इनकी सासुमा भी काफी जानी मानी परसनाल्टी है वहीं बता दें यूँ तो सस की तरहा इनकी सासु मां के साथ भी तस्वीरे देखने को नहीं मिलती हैं पर बताया जाता है इनकी सासु मां भी इनहीं काफी ज्यादा लाट प्यार करती हैं जिसकी वज़स से इन दोनों के बीच में काफी friendly bond है तो दोस्तों आप अभिनेत्री मायरा मिश्ट्रा के होने वाल चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें